Hello doston, स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल fizixium पर। और मैं आज लेकर के आया हूँ chapter number I think fourth चल रहा है ना, magnetism and magnetic field and magnetic effect of current का कंप्लीट mind-map है आज का वीडियो में। थोड़ा डिले हो रहा है वीडियो, वो आपको पता है कि थोड़ा मैं कोचिंग भी ऑफलाइन ऑनलाइन है ना, तो उम्मीद करते हैं सैटरडे और संडे को थोड़ा ज़्यादा वीडियोज़ आएंगे, ठीक है। और मैं दो तीन वीडियो शूट कर लूँगा सैटरडे संडे को, और उसका जो है ना मंडे ट्यूसडे तक कंप्लीट आ जाएगा, है ना। तो होपफुली आप लोग एंजॉय कर रहे होंगे, और उनके लिए थोड़ा बेटर है जिन्होंने थोड़ा लेट से स्टार्ट किया है पढ़ने के लिए, तो उनके लिए रेगुलर वीडियोस धीरे धीरे करके वो अपडेट हो जाएं जिन्होंने जिनका पीछे चल रहा है, है ना, हम यही कहेंगे। चलो स्टार्ट करते हैं, है ना। तो आज का है हमारा टॉपिक मैग्नेटिक फोर्स। ये कुछ टॉपिक है जो आपको दिख रहा होगा। तो मैग्नेटिक फोर्स क्या होता है, हम यहाँ से स्टार्ट कर रहे हैं इस चीज़ को लेकर के, थोड़ा एच सी वर्मा का कंटेंट के हिसाब से लेकर चलेंगे। यहाँ पर बेसिकली दो चैप्टर आज के आज ही खत्म हो जाएंगे, ध्यान से समझना है पूरी बात को। मैग्नेटिक फोर्स क्या है, तो अगर हम कह रहे हैं कि कहीं ना कहीं यूनिफॉर्म मैग्नेटिक फील्ड है, मेरे पास है यूनिफॉर्म मैग्नेटिक फील्ड। अच्छा, मैग्नेटिक फील्ड को हम लोग लिखते कैसे हैं, तो बी से लिखते हैं, है ना। मैग्नेटिक फील्ड कैसे लिखते हैं, बी वेक्टर से लिखते हैं। ये जो मैग्नेटिक फील्ड है हम इसको बी वेक्टर से डिनोट करेंगे, ठीक है। अच्छा, इसका यूनिट क्या हो जाता है, टेस्ला, ठीक है, ये हमको पता है। समझ में आ गया यहाँ तक बात। अगर यहाँ तक बात हमें समझ में आ रही है तो अब यहाँ पर आता है मैग्नेटिक फोर्स का बात। तो दो तीन बात हमको ऑलरेडी पता है। तो फर्स्ट स्टेटमेंट हमारे पास क्या है कि अगर कहीं यूनिफॉर्म इलेक्ट्रिक फील्ड होगा तो उसमें अगर एक चार्ज को, स्टेशनरी चार्ज को अगर हम रख दें तो उस पर फोर्स लगता है, इसका वैल्यू होता है क्यू इंटू ई। ये हम लोग पढ़ चुके हैं पहले से इलेक्ट्रोस्टैटिक्स में। तो अगर हमारे पास कहीं एक यूनिफॉर्म इलेक्ट्रिक फील्ड है, प्रेजेंट है या नॉन यूनिफॉर्म ही है, क्या ही फर्क पड़ता है। अगर हम यहाँ पर एक चार्ज क्यू रख देते हैं तो इस पर एक फोर्स लगेगा, कितना लगेगा, क्यू ई एक फोर्स लगता है, जिसका वैल्यू होता है, सॉरी, जिसका डायरेक्शन इलेक्ट्रिक फील्ड के ही डायरेक्शन में होगा, ये हमको पता है। सिमिलरली अगर हम ये कह दें कि एनी मूविंग चार्ज, यहाँ पर एक बात आ रहा है, एनी मूविंग चार्ज एक्सपीरियंसेस, ठीक है, एक्सपीरियंसेस अ मैग्नेटिक फोर्स, यहाँ पर क्या आ जाएगा, मैग्नेटिक फोर्स। ध्यान समझना, कोई भी मूविंग चार्ज है वो एक्सपीरियंस करता है मैग्नेटिक फोर्स, ठीक है, in external magnetic field, in external magnetic field, ठीक है। यहाँ पर क्या था पहले, पहले क्या हम लोग पढ़ रहे थे, इस वाले में क्या था कि अगर कहीं पर इलेक्ट्रिक फील्ड है उसमें अगर हम एक चार्ज को रख दें तो उस पर फोर्स लगेगा, जिसको कहते हैं कूलम्बिक इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स, जो इलेक्ट्रिक फोर्स कहते हैं इसको, वो होता है हमारा क्यू ई। यहाँ पर अभी हम क्या पढ़ने वाले हैं, तो अगर हमारे पास एक यूनिफॉर्म मैग्नेटिक फील्ड है, है ना, यूनिफॉर्म मैग्नेटिक फील्ड है या नॉन यूनिफॉर्म, कोई फर्क नहीं पड़ता, मैग्नेटिक फील्ड है, उसमें अगर एक चार्ज को हम फेंक दें कुछ वेलोसिटी दे दें तो उसमें फोर्स लगेगा, जिसको हम कहते हैं मैग्नेटिक फोर्स। समझ में आया बात? अगर हमारे पास सपोज कर लो कि यूनिफॉर्म इलेक्ट्रिक फील्ड हमने, सॉरी मैग्नेटिक फील्ड हम ऐसे बना दिए, इस मैग्नेटिक फील्ड को, ये मैग्नेटिक फील्ड है, और यहाँ पर एक चार्ज जिसका कि कुछ वेलोसिटी भी से हम फेंक दिए, ठीक है, ऑब्वियसली मूविंग चार्ज होना चाहिए, ठीक है, तो इसे फोर्स लगेगा ना, ये चार्ज इधर से इधर की तरफ आ रहा था तो इसे फोर्स लगेगा। अब फोर्स का वैल्यू कितना हो जाएगा यहाँ पर, है ना, अगर किसी एंगल थीटा पर आ रहा है तो, तो फोर्स का वैल्यू यहाँ पर कितना लिखेंगे, क्यू, है ना, जो फोर्स वेक्टर हो जाएगा वो हो जाएगा क्यू भी वेक्टर क्रॉस में बी वेक्टर, क्यू भी बी जिसको बोलते हैं, ठीक है। फोर्स कितना होता है, क्यू भी क्रॉस बी। समझ में आया? तो फोर्स जो है ये मैग्नेटिक वाला वो हो जाएगा क्यू भी वेक्टर क्रॉस में बी वेक्टर, यहाँ पर वेक्टर प्रोडक्ट की बात हो रही है। अब सपोज करो कि मेरे पास, इधर देखना ध्यान से, मेरे पास देखो मैग्नेटिक फील्ड इधर की तरफ है, है ना, मैग्नेटिक फील्ड इधर की तरफ है, ऐसे वेलोसिटी मैंने इधर की तरफ रखा तो फोर्स किधर लगेगा, यानी कि एक चार्ज, पॉजिटिव चार्ज को हमने इधर की तरफ फेंका, मैग्नेटिक फील्ड इधर है तो फोर्स क्या लगेगा, तो भी क्रॉस बी की तरफ लगेगा, तो भी पर हाथ रखेंगे राइट हैंड को ऐसे और उसको बी की तरफ टर्न करेंगे, तो अंगूठा जिधर गया ऊपर तो इधर की तरफ फोर्स लगेगा इस पर। बात समझ आया? यानी कि चार्ज एक्सपीरियंस करेगा फोर्स इधर, वेलोसिटी है इधर, मैग्नेटिक फील्ड है इधर, यानी कि तीनों एक दूसरे के परपेंडिकुलर कह सकते हैं अभी, अगर नहीं भी है तो भी हर समय फोर्स जो है वो वेलोसिटी और मैग्नेटिक फील्ड के परपेंडिकुलर तो होगा। जैसे सपोज करो अगर मैग्नेटिक फील्ड मैंने इधर ले लिया, वेलोसिटी इधर कर दिया, मैग्नेटिक फील्ड इधर, वेलोसिटी इधर कर दिया, तो भी क्रॉस बी ऊपर की तरफ ऐसे। बात समझ में आया? Along the electric field, sorry along the magnetic field, हम बहुत गलती कर रहे हैं अभी, ठीक है, समझ रहे हो बात को, मैग्नेटिक फील्ड है, along the magnetic field, along the magnetic, magnetic field के तरफ अगर मैंने एक चार्ज को फेंक दिया तो उस पर कोई फोर्स नहीं लगेगा। समझ रहे हो आपको? यहाँ पर दो तीन चीज़ें हैं, इसको समझ लेते हैं फटाफट। अगर मैंने कह दिया कि थीटा का वैल्यू जीरो डिग्री है, इसका मतलब है गॉड अब ठीक हो जाएगा। क्यू, इसको हमने इधर की तरफ फेंक दिया तो फोर्स क्या लिखोगे, फोर्स आएगा Q V B sine theta होता है ना, तो साइन ये भी क्रॉस बी को वी बी साइन थीटा लिखते हैं, तो साइन जीरो डिग्री आ जाएगा, तो साइन जीरो का तो जीरो हो जाता है, मामला खत्म। अगर हम कह दें थीटा का वैल्यू नाइन्टी डिग्री है, मैग्नेटिक फील्ड इधर, बट चार्ज को हमने इधर की तरफ फेंक दिया, तो फोर्स क्या हो जाएगा अब क्यू भी बी, क्योंकि साइन नाइन्टी वैल्यू वन हो जाता है ना, साइन नाइन्टी लिखोगे साइन नाइन्टी वन हो जाएगा, तो फोर्स क्या हो जाएगा, सॉरी क्यू भी बी, ये हो जाएगा हमारा फोर्स। अब वहीं पर अगर हम मैग्नेटिक फील्ड इधर कर दिए, इस, इस कंडीशन में थीटा को वन एटी डिग्री ले रहे हैं और चार्ज को हमने उल्टा फेंक दिया, है ना, इस चार्ज को हमने किसी भी रफ्तार से इधर की तरफ फेंक दिया, तो फोर्स क्या हो जाएगा हमारे पास, Q V B sine one eighty degree, तो ये हो जाएगा साइन वन एटी का अगेन वैल्यू जीरो हो जाता है, तो फोर्स हो गया जीरो।
एकदम मोटा मोटी बात समझ लो, अगर एक चार्ज को मैग्नेटिक फील्ड के तरफ या उल्टे फेंके तो फोर्स नहीं लगेगा, इधर उधर फेंकेंगे तो फोर्स लगेगा। किधर लगेगा? फोर्स हर समय वेलोसिटी और मैग्नेटिक फील्ड को मिलाने वाला जो प्लेन होगा उसके परपेंडिकुलर। बात समझ में आया? चलो ठीक है। जैसे सपोज कर लो कि मैंने एक आ, ये मैग्नेटिक फील्ड इधर की तरफ है और हमने वेलोसिटी वेक्टर इधर की तरफ दे के रखा है, तो फोर्स जो होगा वो हर समय इसके परपेंडिकुलर होने वाला है। फोर्स वेक्टर हर समय इसके परपेंडिकुलर, किसके? वेलोसिटी एंड मैग्नेटिक फील्ड के। बात समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा? ये बात याद रखना है, ठीक है। यानी कि ऑब्जर्वेशन जो हमारे पास आ रहा है वो क्या आ रहा है कि force vector is perpendicular to velocity vector and force vector is always perpendicular to B vector. ये बात तो ऑलवेज होने वाला है, ठीक है, ऑलवेज होने वाला है। अब एक बात बताओ, फोर्स और वेलोसिटी हर समय अगर परपेंडिकुलर है, अगर फोर्स और वेलोसिटी हर समय परपेंडिकुलर है तो हम एक बात तो कह सकते हैं कि जो वर्क डन होने वाला है यहाँ पर वो जीरो होने वाला है। क्यों? क्योंकि फोर्स वेलोसिटी के परपेंडिकुलर है, तो F dot V dot V dot product zero हो जाएगा, वो तो पावर होता है। बात समझ रहे हो? नहीं समझ में आया? जैसे कि अगर हम बोलेंगे पावर वेक्टर क्या है, पावर वेक्टर तो नहीं होता है ना, देखो कितना गलत काज कर रहे हैं, है ना। तो लोग कहीं वो ऋतिक रोशन डायलॉग में बता रहे हैं, इतना गलत कोई कैसे हो सकता है भाई, है ना। एक सेकेंड, बीच में टेंशन दे रहा है, रुक जाओ, हाँ अब ठीक है, या ठीक है। तो पावर हमारा एक स्केलर क्वांटिटी है, ठीक है। पावर जो हो जाएगा वो होता है वर्क बाय टाइम, ये हो जाएगा basically force vector dot of velocity vector. बात समझ में आया? तो इसको पावर को लिख सकते हैं एफ वी कॉस थीटा, ठीक है। और यहाँ पर देख रहे हो कि थीटा का वैल्यू 90 डिग्री आ रहा है, देख रहे हो ना, थीटा का फोर्स और वेलोसिटी बीच में 90 डिग्री बन रहा है, इसलिए कहेंगे power deliver by the power delivered by magnetic field और magnetic force, magnetic force is always equal to zero. Power नहीं ये डिलीवर करेगा। इतना बात समझ में आ गया, ठीक। अच्छा एक और बात, यूनिट वगैरह के बारे में बात कर ही लेते हैं अच्छे से। तो यूनिट क्या हो जाएगा, हमको पता है कि फोर्स जो होता है वो क्यू भी बी होता है, है ना। और अगर मैक्सिमम की ही बात कर लेते हैं तो बी के बारे में बताओ तो फोर्स बाय क्यू भी हो जाएगा, है ना। अब फोर्स का यूनिट तुमको पता है क्या होता है, फोर्स का यूनिट न्यूटन, ये तो सर सबको पता है, इसका होता है न्यूटन। और नीचे में हो गया क्यू, ये सॉरी क्यू, क्यू का हो जाएगा कूलम्ब।
और ये वेलोसिटी के लिए मीटर पर सेकेंड होता है ना, तो बेसिकली क्या आ जाएगा, न्यूटन सेकेंड पर कूलम मीटर, है ना, न्यूटन सेकेंड पर कूलम मीटर। इसी इतना खतरनाक चीज को ही हम बोलते हैं टेस्ला। क्या बोलते हैं इसको, टेस्ला। समझ गए? वो जो ग्रेट निकोला टेस्ला, उनके रिगार्ड में हमने इसको ऐसा कहा। और ये हमारा एस आई यूनिट है, है ना। टेस्ला बहुत ही बड़ा यूनिट है, इसके लिए हम लोग यहाँ पर गॉस, सॉरी यूज़ करते हैं, गॉस सीजीएस सिस्टम के लिए, है ना, गॉस यूज़ करते हैं। और हमको ये बात पता है अब तक है कि टेन पावर फोर गॉस जो होता है वो एक टेस्ला के इक्वल होता है, ये हमें पता है। एनी डाउट? ये हो गया मैग्नेटिक फोर्स के बारे में छोटा मोटा जानकारी। अब अगला कंडीशन देखो, यहाँ पर अगर मैंने कह दिया यहाँ पर एक मैग्नेटिक फील्ड है इस तरह से करके, एक यूनिफॉर्म मैग्नेटिक फील्ड है इस तरह से, और अगर हमने ये एरो कंडीशन बना के रखा है, क्रॉस कंडीशन, यानी कि प्लेन के अंदर मैग्नेटिक फील्ड जा रहा है, तुम्हारे स्क्रीन पर इधर से इधर की तरफ जा रहा है मैग्नेटिक फील्ड, दिख रहा है ना, जो स्क्रीन है उसमें ऐसे जा रहा है मैग्नेटिक फील्ड, यानी तुम्हारे तरफ से स्क्रीन के अंदर जा रहा है मैग्नेटिक फील्ड। ये क्रॉस का मतलब हो गया इन टू द प्लेन, या तुम्हारे लिए in to the screen, mobile, mobile या लैपटॉप के स्क्रीन पर जो देख रहे हो उसके स्क्रीन के अंदर जा रहा है मैग्नेटिक फील्ड, ठीक है। और उसमें हमने ये क्या किया, एक पॉजिटिव चार्ज, ये जो पॉजिटिव चार्ज है यहाँ पर, इस पॉजिटिव चार्ज क्यू को हमने थ्रो कर दिया है किसी भी वेलोसिटी से यहाँ पर। तो देखो इसके बाद क्या होगा, ये चार्ज ऐसे घूमेगा, दिख रहा है क्या, ये क्यों घूमेगा ऐसा, क्यों? देखो वेलोसिटी है इधर की तरफ और मैग्नेटिक फील्ड है तुम्हारे स्क्रीन के तरफ, तो फोर्स किधर लगा, इधर। देखो चार्ज को मैंने कैसे फेंका, ऐसे, दिख रहा है ना चार्ज, चार्ज हमने फेंका ऐसे, दिख रहा है बात। देखो चार्ज को हमने फेंका ऐसे, मैग्नेटिक फील्ड है प्लेन के अंदर, ऐसे राइट हैंड सबको हाथ निकालो, वेलोसिटी इधर, मैग्नेटिक फील्ड इधर, तो फोर्स लगेगा इधर, है ना। तो इस पर ये जो चार्ज है इस पर फोर्स लगेगा, इधर की तरफ फोर्स लगेगा, जिसका वैल्यू क्या हो जाएगा, क्यू बी बी। बात समझ में आया? अगर हम किसी भी इंस्टेंट पर चार्ज को देखें, जब चार्ज यहाँ आ जाएगा उस समय फोर्स इधर लग रहा होगा, क्योंकि इस समय इसका वेलोसिटी इधर की तरफ होगा, और हमको ये पता है कि फोर्स और वेलोसिटी हर समय परपेंडिकुलर होगा, और ये तभी होता है जब सर्कुलर मोशन कर रहा होता है। इसीलिए चार्ज अगर यूनिफॉर्म मैग्नेटिक फील्ड में अगर, है ना, चार्ज को अगर हम मैग्नेटिक फील्ड में अगर हम छोड़ दें तो वो चार्ज सर्कुलर मोशन करने लगेगा, जो दिख भी रहा है ना, ऐसे ऐसे सर्कुलर मोशन यहाँ पर करता हुआ हमको दिख रहा है। आ रही बात समझ में? ऐसे ऐसे तुम लोग को हाथ नहीं दिख रहा होगा मेरा, आ रही बात समझ में? ऐसे ऐसे, इज दैट ओके? चलो ठीक है, ये सेंटर हो गया, यानी कि एक सर्कुलर पाथ का, सर्कुलर पाथ का सेंटर भी हमारे पास असाइन हो जाएगा। अच्छा एक बात बताओ, जब हम किसी इंस्टेंट पर हम ये सोच रहे हैं ये सब बात की अगर सर्कुलर मोशन कर रहा है, तो किसी इंस्टेंट पर देखा जाए तो बाहर की तरफ एक सेंट्रीफ्यूगल फोर्स लग रहा है, जिसको बोल रहे हैं M V square by R, है ना। तो कहेंगे ये जो नेसेसरी सेंट्रीफ्यूगल, ये सेंट्रीपिटल फोर्स है, क्या लिखेंगे, नेसेसरी सेंट्रीपिटल जो फोर्स है ना, petal force provided by Magnetic force, magnetic force. बात समझ में आया? तो फोर्स कितना है, क्यू वी बी, वो हो जाएगा M V square by R के बराबर। बात समझ में आया? तो देखो वी से वी खत्म, तो रेडियस जो आ रहा है वो आ रहा है M V by Q B के इक्वल, है ना। This is what radius of circular path, याद रखना है रेडियस ऑफ सर्कुलर पाथ, ये आ गया हमारे पास। समझ में आ गया बात, रेडियस आ गया हमारे पास। अब हमको वेलोसिटी पता है, और अगर हम एक बात पूछें तुमसे कि टाइम पीरियड क्या होने वाला है, तो time period sir distance by time होता है ना, तो टोटल डिस्टेंस हो गया टू पाई आर, अब बाय वेलोसिटी भी टू पाई आर के जगह पे लिख दें क्या, M V by Q B, already भी है, तो यहाँ से क्या आ जाएगा two pi M by Q B, ये हो गया टाइम पीरियड। यानी कि ये चार्ज को, इस चार्ज को यहाँ से, सॉरी हाँ, यहाँ से यहाँ तक एक सर्किल में घूमने में जो समय लग रहा है वो है हमारा टाइम पीरियड। समझ रहे हो बात को? ये हो गया टाइम पीरियड। फ्रीक्वेंसी क्या हो जाएगा, हमको पता है टाइम पीरियड का उल्टा होता है, वो होता है Q B by two pi M. ये हो गया फ्रीक्वेंसी। क्या हो गया ये, इसको कह सकते हैं आप टाइम पीरियड। ये क्या हो जाएगा हमारा टाइम पीरियड, टाइम पीरियड। ये क्या है हमारा फ्रीक्वेंसी। बोल देगा एंगुलर फ्रीक्वेंसी बताओ, एंगुलर फ्रीक्वेंसी जिसको हम ओमेगा कहते हैं, ये क्या होता है टू पाई इंटू एफ हो जाता है। तो टू पाई से मल्टीप्लाई करोगे तो क्या हो जाएगा, क्यू बी बाई एम हो जाएगा क्या, देख लेना ध्यान से, ये क्यू बी बाई एम हो जाएगा। एक ऑब्जर्व करने वाली बात है कि टाइम पीरियड, फ्रीक्वेंसी और ओमेगा तीनों इंडिपेंडेंट है वेलोसिटी से, देख लो ध्यान से, टाइम पीरियड, फ्रीक्वेंसी और ओमेगा तीनों ही इंडिपेंडेंट हैं वेलोसिटी से, ये याद रखना है। बैठा दिमाग में, ठीक। अब अगला है हमारे पास हेलिकल पाथ, पढ़ चुके हो गए सब बात। यहाँ पर क्या था, इस वाले सिचुएशन में क्या था कि हमने वेलोसिटी को ऐसे फेंका था, मैग्नेटिक फील्ड ऐसे था, यानी कि velocity and perpend-, velocity and magnetic field perpendicular था। ये कब था, when velocity is perpendicular to B vector, ठीक है। लेकिन अगर हम ऐसा कंडीशन तुमसे अराइज करवाएँ कि सर मैग्नेटिक फील्ड हम इधर करवा लेते हैं और इस चार्ज को हम ऐसे फेंक देते हैं किसी रफ्तार से, बी से कुछ थीटा एंगल बना करके, 90 डिग्री नहीं, कुछ थीटा एंगल बना करके, तो हम ये कह सकते हैं कि सर इस वेलोसिटी के दो कंपोनेंट होंगे, है ना, इस वेलोसिटी के दो component, along magnetic field and perpendicular to the magnetic field. Along the magnetic field हो जाएगा भी कॉस थीटा, परपेंडिकुलर हो जाएगा भी साइन थीटा। अब देखो भी कॉस थीटा वाला क्या करेगा, हमको सर्दी हो गया जी। <laughs> चलो ध्यान से समझना। भी कॉस थीटा क्या करेगा, वो तो मैग्नेटिक फील्ड की तरफ है, हम बता चुके हैं कि जिधर मैग्नेटिक फील्ड है उधर की तरफ का वेलोसिटी कुछ भी नहीं करेगा, यानी कि चार्ज को जिधर मैग्नेटिक फील्ड की तरफ फेंके हैं वो सिर्फ और सिर्फ उधर चला जाएगा, मैग्नेटिक फोर्स नहीं लगेगा। फोर्स नहीं लगने से मतलब क्या होता है कि वेलोसिटी में चेंज नहीं आएगा, चार्ज चुपचाप से उधर चल जाएगा। लेकिन एक जो परपेंडिकुलर वाला लग रहा है, देखो बी साइन थीटा जो इधर लग रहा है, वो इस चार्ज को ऐसे ऐसे घुमाना स्टार्ट करेगा। बात समझ में आया? क्योंकि वेलोसिटी इधर है और मैग्नेटिक फील्ड है नीचे, तो बी तो हेलिकल पाथ में क्या है कि अगर एक चार्ज को हमने ऐसे फेंक दिया ना, एक तो इधर की तरफ फेंका और एक रफ्तार इधर की तरफ दिया, दो तरफ रफ्तार दिया, एक इधर जब मैग्नेटिक फील्ड की तरफ है और एक इधर फेंका है, जो इधर की तरफ फेंका है उसकी तरफ देखो वेलोसिटी इधर है और मैग्नेटिक फील्ड है किधर, नीचे। देखो ध्यान से, मैग्नेटिक फील्ड है नीचे, हमने बी नीचे दिखाया, तो भी क्रॉस बी ऐसे करें तो फोर्स इधर लगा, यानी कि ये जो चार्ज है बेसिकली इसमें फोर्स अंदर की तरफ है, उधर लगेगा ऐसे, ये चार्ज ऐसे घूमने लगेगा ऐसे, जो कि अभी पिक्चर दिखा रहे हैं यहाँ पर, है ना। तो जब चार्ज यहाँ आ गया है, है ना, मैग्नेटिक फील्ड है इधर की तरफ भी साइन थीटा, तो ये चार्ज ऐसे ऐसे घूम रहा है। बात समझ गए बात को? यहाँ पर ये चार्ज ऐसे घूम रहा है तो ये हेलिक्स बनाएगा, इस पाथ को क्या बोलते हैं, हेलिक्स। तो ये समझ गए बात को? यहाँ पर आई थिंक पिक्चर थोड़ा गड़बड़ है क्या, ऐसे ऐसे बनेगा, है ना, ऐसे, ठीक है। तो कुछ पिच बनाएगा ये चार्ज ऐसे ऐसे, ये नीचे आएगा, नीचे कौन खींच रहा है, भी कॉस थीटा, घुमा कौन रहा है, बी साइन थीटा। ये बात समझा? ये क्या है, घुमाने के लिए रिस्पॉन्सिबल। बी साइन थीटा क्या है, B sine theta responsible for circular motion, circular path. और भी कॉस थीटा किसके लिए रिस्पॉन्सिबल है, ये रिस्पॉन्सिबल फॉर पिच, ये पिच के लिए रिस्पॉन्सिबल। एक्स क्या है हमारा, पिच है। बात समझ में आया? इसका रेडियस कितना होगा, अगर मैं पूछूं रेडियस कितना होने वाला है, तो रेडियस तो sir M V by Q B होता है, तो एम भी वेलोसिटी कौन सा, भी साइन थीटा, क्योंकि वही घुमाने के लिए रिस्पॉन्सिबल है, तो भी साइन थीटा बाई क्यू बी, ये हो गया रेडियस। पूछेंगे फ्रीक्वेंसी कितना हो जाएगा, तो two pi M by Q B वही हो जाएगा ना, देखो Q B by two pi M और time period two pi M by Q B, तो वो वही रह जाएगा Q B by two pi M. इसको कोई फर्क नहीं पड़ता वेलोसिटी किधर है नहीं है, ऐसे कोई मतलब है ही नहीं। पूछेंगे टाइम पीरियड बता दो, तो two pi M by Q B ये हो जाएगा टाइम पीरियड, क्योंकि ये सबको वेलोसिटी से कोई मतलब नहीं है, लेकिन एक चीज़ का मतलब है, उसका नाम है एक्स। ये एक्स जो है वो पिच है, ये क्या हो जाएगा? तो सर एक चार्ज यहाँ था, चार्ज घूमते हुए यहाँ आया है नीचे, देखो ध्यान से मेरा हाथ, चार्ज घूमते हुए नीचे आया यहाँ, तो एक टाइम पीरियड में इतना गिरा, तो ये जो लेंथ है उसको कहते हैं पिच। चार्ज जो है यहाँ से चला ऐसे ऐसे घूमते हुए यहाँ पहुँच गया, देखा, तो ये जो लेंथ है उसको पिच कह रहे हैं। स्पाइरल बाइंडिंग का कॉपी देखे हो तो स्पाइरल जो शेप आ रहा है, स्पाइरल बाइंडिंग में जो स्प्रिंग है उसका जो पिच समझ रहे हो ना अब, ये पिच ऐसे ऐसे बनते जा रहा है वो पिच है। तो वो लेंथ कौन कवर करवा रहा है, वो लेंथ कवर बी कॉस थीटा। तो बी कॉस थीटा क्या किया, यहाँ से जब चार्ज यहाँ तक आया उतना देर में नहीं इधर बना, तो वो टाइम पीरियड है टी। तो रफ्तार मेरे को पता है, समय पता है, दोनों को मल्टीप्लाई कर लेंगे तो एक्स आ जाएगा। तो रफ्तार कितना है, भी कॉस थीटा और टाइम पीरियड है टी, तो एक्स क्या हो जाएगा, भी कॉस थीटा टाइम पीरियड के जगह पे two pi M by Q B, ये हो गया तुम्हारा पिच। समझ गए बात को? ओके, अब आगे बढ़ते हैं। अभी यहाँ पर है magnetic force experiences by current carrying wire in external magnetic field. ठीक है, अगर हम कह दिए कि यहाँ पर हमने एक मैग्नेटिक फील्ड ऐसे बना के रखा है, इसमें ऐसे ऐसे है ना, और ये तार है, ये जो मोटा ऐसा दिखा रहे हैं ये बेसिकली तार है। तार को हम अच्छे से दिखाने के लिए हम बेसिकली ऐसा काम किए थे, इस पर बेसिकली चार्ज का मूवमेंट हो रहा है ऐसे करके, इसका मतलब इधर से करंट जा रहा है, है ना। तो नीचे से ऊपर की तरफ तुमको दिख रहा होगा करंट जा रहा है। और चार्ज करंट क्या होता है, करंट क्या होता है, अरे करंट क्या होता है, करंट क्या होता है, करंट क्या होता है, क्या होता है करंट, क्या होता है करंट? तो ड्रिफ्ट रफ्तार से, ड्रिफ्ट स्पीड से जो चार्ज का फ्लो का रफ्तार है उसी को तो करंट बोलते हैं। पहला, पहले पढ़ा चुके हैं ये बात, है ना। तो यहाँ पर एक बात बताओ कि फोर्स किधर लगेगा, तो सर चार्ज भाग रहा है ऐसे, देखो चार्ज भाग रहा है ऐसे, अब मैग्नेटिक फील्ड है प्लेन के अंदर भाग रहा है ऐसे, किस रफ्तार से, ड्रिफ्ट वेलोसिटी से, है ना। तो भी इधर मैग्नेटिक फील्ड अंदर, तो फोर्स किधर लगेगा, देखो ध्यान से, वेलोसिटी इधर, अब मैग्नेटिक फील्ड फिर से बोल रहे हैं प्लेन के अंदर, तुम्हारे स्क्रीन के अंदर, तो इधर हो गया ना, तो भी इधर ये इधर, तो फोर्स किधर लगेगा, इधर ना, आप उसमें ऐसा, तो बेसिकली फोर्स लग गया इधर की तरफ। कितना लगेगा फोर्स, ये जो फोर्स होगा वो क्या लिखोगे, क्यू भी, जो वी डी है ड्रिफ्ट वेलोसिटी है ना, वेक्टर क्रॉस में वी बी है ना था, क्यू बी बी। ये क्या होगा, इतना सा छोटा सा जो फोर्स लग रहा होगा छोटे से चार्ज की वजह से, बात समझ आया? या फिर हम कह सकते हैं छोटा सा चार्ज होगा डी क्यू फोर्स। अगर हम पूछें नेट फोर्स बता दो तो इंटीग्रेट कर देंगे इसको, है ना। नेट फोर्स निकाल क्या करें, इंटीग्रेट कर देंगे इसको। इसके लिए क्या करें, integral of D Q times of, अच्छा भी को क्या लिख सकते हो, D X by D T कर सकते हो क्या, D X vector by D T cross में बी वेक्टर, ऐसा कुछ कर ही सकते हैं, है ना। तो ये हो गया D Q by D T, इधर कर लेते हैं, इधर हो गया डी एक्स वेक्टर क्रॉस में बी वेक्टर। अच्छा डी क्यू करंट हो गया क्या, ये तो करंट है, तो करंट बाहर आ गया, अंदर में बच गया डी एक्स क्रॉस में बी वेक्टर।
है ना। तो आई डी एक्स का इंटीग्रेशन क्या हो जाएगा, लेंथ, अगर मान ले कि यहाँ से तक का लेंथ एल है तो, तो एल बन जाएगा ना, तो आई एल वेक्टर क्रॉस में बी वेक्टर कर देते हैं, तो ये हो गया हमारा फोर्स वेक्टर, याद रहेगा, आई एल क्रॉस बी। बात समझ में आया कैसे निकाल दिए, याद रहना चाहिए तुम लोग को formula. I L cross B हमारा force experiences by current carrying wire होता है, यानी कि एक तार को हमने मैग्नेटिक फील्ड में रख दिया और तार में हम करंट दौड़ा दिए तो उसे फोर्स लगेगा कितना, आई एल बी। बात समझ में आया, चलो ठीक है। अब ये टॉर्क की ना कॉइल है, एक कॉइल दिख रहा होगा तुम लोग को स्क्रीन पर, इस स्क्रीन पर जो दिख रहा है ये कॉइल, यहाँ से हम एक्चुअली में ऐसे करके इसको दिखा देते हैं, ठीक है। यहाँ पर एज्यूम कर लो कि यहाँ से यहाँ तक का लेंथ ए है और यहाँ से यहाँ तक का लेंथ कुछ बी है, ठीक है। और इसमें करंट ऐसे करके दौड़ रहा है ऐसे, और मैग्नेटिक फील्ड जो है हमारा ऐसे की तरफ है, ऐसे ऐसे ऊपर से नीचे की तरफ हम यहाँ पर दिखा रहे हैं मैग्नेटिक फील्ड। ये ऑब्वियसली तुम लोग को दिख रहा होगा कि ये कॉइल जो है ऐसे करके है, इसमें नीचे से ऐसे करंट जा रहा है, ऊपर ऐसे ऐसे, है ना, ऐसे करके करंट, इसमें फिर इधर जा रहा होगा करंट, है ना, इसमें ऐसे आ रहा होगा करंट और इसमें से ऐसे आ रहा होगा करंट। ये पूरा का पूरा स्पिन करेगा ऐसे ऐसे, है ना। क्यों? क्योंकि सर फोर्स लगेगा। देखो ये जो ए लेंथ वाला वायर है, है ना, ए लेंथ वाला जो वायर है, इसमें फोर्स किधर लग रहा होगा, सोच के देखो तो ध्यान से, कैसे, इस ए लेंथ वाले पर, इस पर, है ना, सॉरी हम गलत पेन ले लिए, हाँ, इस वाले फोर्स कैसे लग रहा होगा। तो करंट सर मेरे तरफ आ रहा है ऐसे, ना, करंट ऐसे आ रहा है, आ रहा है ना ऐसे, तो करंट ऐसे आ गया, और लेंथ है इधर की तरफ, I L cross B, L इधर करंट के एल ले लिए, क्रॉस बी, बी तो नीचे है ना, तो फोर्स लगा इधर, यानी कि बेसिकली इसमें फोर्स लग जाएगा इधर बाहर की तरफ। कितना फोर्स होगा, आई ए बी, और इस वाले फोर्स होगा अंदर, तुम चेक करना आई ए बी इधर दिखेगा। बात समझ में आया? अगर तुम इस साइड से आंख ला करके देखो तो तुमको अगर हम एक सीन दिखाने की कोशिश करें तो ये तार है बेसिकली कुछ इस तरह का दिख रहा होगा। इस तार के इस हिस्से पर ऐसे फोर्स लग रहा है जिसको हम कहते हैं आई ए बी, इस पर ऐसे लग रहा है फोर्स आई ए बी, है ना। और ये लेंथ हम बोल चुके हैं कि बेसिकली बी है, और एज्यूम कर लो कि इसका, अच्छा इसका एरिया वेक्टर भी होगा क्या, एरिया वेक्टर को हम ऐसे कर दें क्या, है ना, ये जो प्लेन होगा उसका एरिया वेक्टर ऐसे हो जाएगा क्योंकि मैग्नेटिक फील्ड नीचे है और एरिया वेक्टर हम ऐसे बना दिए, तो ये हो गया बी वेक्टर। क्या बी और ए के बीच में कुछ एंगल बन रहा है, थीटा, है ना, तो सेम एज यहाँ पर भी कुछ थीटा एंगल बन रहा होगा, तो ये बी का कॉस थीटा ही हो जाएगा और ये लेंथ हो जाएगा हमारा बी साइन थीटा। तो ये लेंथ कितना होगा, बी साइन थीटा, यहाँ से यहाँ तक का लेंथ हो गया बी साइन थीटा। अब ध्यान से देखो, जैसे अगर ये पेन दिख रहा होगा, इस पर इधर की तरफ लग रहा है फोर्स आई ए बी, इधर लग रहा है आई ए बी, क्या ऐसे घूम जाएगा क्या ऐसे ऐसे, टॉर्क हो गया ना, यही तो कह रहे थे। तो टॉर्क क्या बनेगा, टॉर्क हो जाएगा sir force into perpendicular distance दोनों के बीच का, जिसको फोर्स कपल बोलते हैं ना, क्या बोलते हैं, फोर्स कपल, है ना। तो ये क्या हो जाएगा, I A B into B sine theta. अच्छा देखो ध्यान से सर, आई ए बी हो गया इधर और ये हो गया बी साइन थीटा, है ना, बी साइन थीटा। अच्छा ए इंटू बी तो पूरा एरिया हो जाएगा ना, ए इंटू बी क्या हो जाएगा, एरिया हो जाएगा। तो ये आई ए वेक्टर क्रॉस में बी वेक्टर, इसको बोलते हैं टॉर्क। बैठ गया दिमाग में? अगर हम यहाँ पर एन टर्निंग लगा दिए तो एन से मल्टीप्लाई कर देंगे, तो अगर एक ही टर्न कॉइल का वायर, एक ही वायर का कॉइलिंग किया गया है तो उसमें कितना टॉर्क होगा, एन आई ए बी। बात समझ में आया? N I A B. N I A को बोलते हैं म्यू वेक्टर, जिसको हम कहते हैं मैग्नेटिक मोमेंट। क्या बोलते हैं इसको? मैग्नेटिक मोमेंट। यहाँ पर हम म्यू वेक्टर को क्या कह रहे हैं बताओ तो, मैग्नेटिक मोमेंट, है ना, वेक्टर। तो बेसिकली क्या होता है, ये एन आई ए होता है, है ना, म्यू वेक्टर। याद रखना एन आई ए के बराबर होता है ये। तो टॉर्क क्या बनेगा देखो तो, म्यू क्रॉस बी वेक्टर बनेगा, है ना, क्योंकि एन आई ए को हमने म्यू लिख दिया, तो म्यू क्रॉस बी बन जाएगा टॉर्क। समझ में आ गया बात, ठीक है। अब अगला हमारा हॉल इफेक्ट। हॉल इफेक्ट क्या है देखो ध्यान से, बहुत सिंपल सा चीज़ है। अगर हम कहें कि एक बहुत मोटा सा मेटालिक वायर है और उसमें कुछ करंट ऐसे फ्लो कर रहा है और हमने ऐसे करके मैग्नेटिक फील्ड इसमें प्रोड्यूस कर रखा है, है ना, इधर से फिर से तुम्हारे प्लेन से अंदर की तरफ जा रहा है। अब सोच के देखो अगर करंट ऐसे जा रहा है, अगर इसमें करंट ऐसे जा रहा है तो चार्ज भी जा रहा होगा क्या इधर की तरफ किसी भी रफ्तार से, है ना, तो भी रफ्तार से ऐसे करके, है ना, ऐसे करके चार्ज आ रहा है, तो उधर से करंट ऐसे आ रहा है तो ऐसे करके मेरे तरफ ऐसे करके चार्ज आ रहा है, उसका रफ्तार है भी, भी इधर। अब बी किधर है, अंदर, तो भी पर ऐसे हाथ रखेंगे, सॉरी भी पर हाथ ऐसे रखेंगे, बी की तरफ ऐसे कर, हाँ अंगूठा नीचे जाएगा तो फोर्स लग गया नीचे, इसमें फोर्स लग गया किधर, नीचे, तो फोर्स को क्या लिखोगे, क्यू भी बी, है ना, चार्ज है वो है क्यू भी बी, बैठा समझ में, सीधा सीधी नीचे। इससे क्या होगा कि सारा का सारा चार्ज धीरे धीरे करके एक्यूमुलेट करेगा नीचे की तरफ, ये सारे ही चार्ज धीरे धीरे करके एक्यूमुलेट करेंगे इस मेटालिक जो रॉड है इसके नीचे की तरफ, सारा ही पॉजिटिव चार्ज नीचे है ना, ऐसे एक्यूमुलेट करने लगेगा। समझ गए बात को? करंट का फ्लो बेसिकली इलेक्ट्रॉन्स का फ्लो भी होता है, इसलिए सारे निगेटिव चार्ज धीरे धीरे करके ऊपर की तरफ फ्लो करने लगेंगे। बैठ गया दिमाग में, धीरे धीरे करके बढ़ने लगेगा, जो फोर्स के कारण धीरे धीरे डिपोजिशन ऑफ चार्ज नीचे की तरफ होगा। इससे क्या होगा कि इस प्लस और माइनस के बीच में, यहाँ पर माइनस बनेगा, के बीच में मान लो कि ये लेंथ एल है, एक इलेक्ट्रिक फील्ड जनरेट होगा ऐसे, है ना। एक, देखो अपने आप जनरेट हुआ है, अपने आप धीरे धीरे चार्ज का डिपॉजिट नीचे, इस चक्कर में ऊपर है निगेटिव चार्ज और प्लस और माइनस के इलेक्ट्रिक फील्ड जनरेट हो गया। इससे इलेक्ट्रिक फील्ड में क्या होगा, इस इलेक्ट्रिक फील्ड के कारण इस पर फोर्स लगेगा जिसको हम कह देंगे क्यू ई। और ऐसा कंडीशन अगर आ जाए, अगर हम ऐसा कहें कि क्यू ई का वैल्यू क्यू भी बी के बराबर हो जाए, ठीक है, तो क्यू से क्यू खत्म, तो इलेक्ट्रिक फील्ड का वैल्यू क्या हो जाएगा, भी बी।
है ना, बात समझ आया? तो यहाँ पर इलेक्ट्रिक फील्ड इतना आ गया, इससे क्या हो जाएगा, हम देख रहे हैं कि ईएमएफ जनरेट हो रहा है। ईएमएफ मतलब potential difference between these two points, है ना, upper plate and lower plate के बीच में कुछ पोटेंशियल डिफरेंस जनरेट हो गया है, तो उसको कहते हैं क्या, वोल्टेज। वो इलेक्ट्रिक फील्ड इंटू लेंथ के बराबर हो जाएगा, पोटेंशियल डिफरेंस बराबर ई इंटू लेंथ हो जाएगा ना, इलेक्ट्रिक फील्ड इंटू लेंथ याद रखना है। इलेक्ट्रिक फील्ड का वैल्यू दिख रहा है वी बी इंटू एल, तो ईएमएफ यहाँ पर हो गया इतना जनरेट। तो बेसिकली क्या होगा, इस पूरे के पूरे पिक्चर में अगर तुम इस रॉड को ऐसे करके कनेक्ट कर दो, है ना, ऐसे करके एक एक्सटर्नल बल्ब से कनेक्ट कर दो, तो बल्ब तुम्हारा, है ना, ऐसे करके ग्लो करेगा, है ना, समझ में आया, बल्ब वो चल जाएगा। अच्छे से बात समझ में आया, क्लियर है? यहाँ बल्ब है, ये क्या है, ये बल्ब है, फिलामेंट लगा दिए थे ऊपर और नीचे, सोच के देखो, कहने का बात समझ में आया ना, ओके ठीक है। अगला है velocity selector. Velocity selector again मैं अगर सीधा सीधी कहूँ कि अगर है मैग्ने-, एक यूनिफॉर्म मैग्नेटिक फील्ड और इलेक्ट्रिक फील्ड में से अगर हम एक चार्ज को पास करवा दें और चार्ज हमारा अनडेविएटेड पास करे, है ना, तो चार्ज हमारा अनडेविएटेड पास करे तो इस, इस चार्ज के ऊपर फोर्स लग रहा होगा कितना, देखो ध्यान से, इस चार्ज के ऊपर कितना कितना फोर्स लग रहा होगा, ये क्यू है, तो सर हमने बी की तरफ ऐसे फेंक दिया तो फोर्स कितना लग रहा होगा, बी ऐसे फोर्स है तो बी क्रॉस बी ऐसे, तो फोर्स ऊपर लग रहा होगा इस पर, तो कितना क्यू वी बी बैठा दूँ मैं। अगर हम इसी चार्ज को ऐसे करना, एक ऐसे करके इलेक्ट्रिक फील्ड लगा दें इसमें, तो इस पर इधर की तरफ फोर्स भी आ जाएगा जिसको हम कह देंगे क्यू ई। और अगर हम ऐसा कह दें कि क्यू ई का वैल्यू क्यू वी बी के बराबर हो जाए, अगर ऐसा हो जाए, सोच के देखो तो क्या होगा, तो क्यू से क्यू खत्म, तो भी बराबर हो जाएगा ई बाई बी। इस कंडीशन में चार्ज जितना फोर्स को, चार्ज जितना ऊपर फोर्स एक्सपीरियंस कर रहा है उतना ही नीचे फोर्स एक्सपीरियंस कर रहा है, तो ना तो चार्ज ऊपर जाएगा ना नीचे जाएगा। इससे क्या होगा, चार्ज चुपचाप से अपना इधर चल जाएगा, है ना, बात समझ में आया? तो हम ऐसा एक मैकेनिज्म तैयार करना चाहते हैं जहां पर कि हम वेलोसिटी उतना ही दें जिसका वैल्यू ई बाई बी के बराबर हो, तो चार्ज अनडेविएटेड पास करेगा। बात समझ में आया? इसी सिस्टम को हम कहते हैं वेलोसिटी सेलेक्टर, ठीक है। अगला है हमारा एंगुलर मोमेंटम। अब ये एंगुलर मोमेंटम क्या है, सपोज करो कि मैंने एक चार्ज को, है ना, क्यू चार्ज को किसी भी रफ्तार से घुमा दिया, इसका वजन है एम, है ना, किसी ऑर्बिट आर में, ठीक है, यहाँ तक। तो सर एंगुलर मोमेंटम एल का वैल्यू क्या होता है, एम वी आर हो जाता है, ये तो पता है ना तुम लोग को, ये हो गया एंगुलर मोमेंटम, ठीक है, एक बात हो गया ये। क्या यहाँ पर करंट कितना होगा सर, चार्ज का फ्लो बाय टाइम, इस पूरे पाथ में क्या करंट फ्लो करने वाला है, क्योंकि चार्ज घूम रहा है तो करंट तो होगा। सर करंट इतना हो गया। क्या हम कह सकते हैं वेलोसिटी जो होगा वो total distance by total time हो जाएगा। तो टाइम के जगह पे हम two pi R by V तो लिख ही सकते हैं, वो यहाँ पर लिख लेंगे। तो Q by two pi R by V, बैठा दिमाग में, ये हो गया करंट। अच्छा देखो तो ध्यान से, तो यहाँ से है ना, v के जगह पे क्या लिख सकते हो, v के जगह पे एल बाय एम आर है ना, तो Q by two pi R into V के जगह पे एल बाय एम आर आ गया समझ में, v के जगह पे एल बाई एम आर आ गया यहाँ से। ठीक है, सॉरी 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 सॉरी, हम ज़्यादा खींच दिए इसको, नहीं तो रहने दो, है ना, क्या ही फर्क पड़ता है। हाँ नहीं, हटा ही देते हैं, है ना, इसको भी हटा दे रहे हैं, ठीक है, इतना हो गया। ठीक है, इतना हो गया इस सर्किट में Q V by two pi R, है ना, टाइम के जगह पे total distance by total velocity, इतना हो गया, Q V by two pi R आ गया यहाँ से। इतना बात समझ में आया? क्या हम ये कह सकते हैं कि चार्ज किसी सर्कुलर पाथ में घूम रहा है तो उसमें करंट आ गया है, बैठा दिमाग में, यहाँ तक क्लियर है। और अभी अभी हम सीखे कि म्यू होता है एक, जिसको हम मैग्नेटिक मोमेंट वेक्टर बोलते हैं, वो क्या होता है, एन आई ए के बराबर होता है, है ना। तो नंबर ऑफ टर्न इसमें एक ही है क्योंकि एक ही चार्ज घूम रहा है, तो इसलिए वन लिख लेते हैं यहाँ पर, वन लिखे ये, कुछ और नहीं लिखे। आई कितना दिख रहा है, तो वो दिख रहा है Q V by two pi R की जगह पे, और एरिया कितना हो जाएगा, पाई आर स्क्वायर हो जाएगा, क्योंकि जो एरिया बना रहा है इसने वो एरिया लिखे यहाँ से। तो पाई आर से पाई आर से पाई आर खत्म हो गया, तो क्या बना यहाँ से, Q V R by two. ठीक है, अब देखो वी आर के जगह पे क्या लिख सकते हो, एल बाई एम, तो म्यू आ गया यहाँ से क्यू वी आर के जगह पे एल बाई टू एम, बैठा दिमाग में। तो म्यू बाय एल का वैल्यू याद रखना है क्यू बाई टू एम के बराबर होता है। ठीक है, ये एकदम याद रहना चाहिए, चाहे तुम्हारे पास भूकंप का है नहीं आ जाए। ठीक है, तो म्यू बाय एल का वैल्यू क्यू बाई टू एम के बराबर होता है। ठीक है, यहाँ तक समझ गए। अब है उसी तरह से बायोट सेवर्ट्स लॉ। अब यहाँ अभी तक यहाँ तक क्या पढ़ रहे थे, अभी तक हम लोग पढ़ रहे थे कि मेरे पास गिवन मैग्नेटिक फील्ड है और उसमें हमने चार्ज को फेंका, रॉड को रखा या कॉइल घुमाया। चार्ज को फेंका, कितना फोर्स लगा, क्यू वी बी। ठीक है, अगला क्या था, ये घुमा दिए थे ना, उसके बाद हमने रॉड को रखा तो उसमें कितना फोर्स लगा, आई एल बी। उसके बाद हमने क्या देखा, हमने एक कॉइल रखा तो उसमें टॉर्क लगा N I A B. Formula एकदम याद रखो, कैसे कैसे चीज़ें काम कर रही वो भी हम बता रहे हैं। हॉल्स इफेक्ट और वेलोसिटी सेलेक्टर दोनों का दोनों कहीं ना कहीं एक ही तरह का बात करता है। हॉल्स इफेक्ट में अलग बात यही है कि जिस मेटालिक बॉडी में या मेटालिक रॉड में से हम करंट पास करवा रहे हैं और उसी मेटालिक रॉड को मैग्नेटिक फील्ड में रख दें, ये जो हम बता रहे हैं इस बार, अगर हम समझ रहे हो उसको, अगर एक मेटालिक रॉड को में से करंट पास करवा दें और उसमें उसको मैग्नेटिक फील्ड से पास करवा दें, तो उस पर उसके जो एंड्स हैं, दोनों face, upper face and lower face, उसके बीच में पोटेंशियल डिफरेंस जनरेट हो जाएगा। और अगर तुम वहाँ पर एक बल्ब लगा दो, क्या लगा दो, बल्ब, है ना, तो बल्ब ग्लो करेगा तुम्हारा। अजीब फेनोमेना है मगर है इंटरेस्टिंग, है ना। ये हॉल ने ढूंढा था इसलिए हॉल्स इफेक्ट कहते हैं। बात समझ आया? ओके, अब आगे बढ़ते हैं। अब है अपना बायोट सेवर्ट्स लॉ। अभी तक गिवन मैग्नेटिक फील्ड था, अब बात होगी मैग्नेटिक फील्ड जनरेट कैसे होता है। तो बायोट सेवर्ट्स ने यहाँ से आ, कुछ फॉर्मूले दिए थे। इसके पहले ऑस्टेड का जो एक्सपेरिमेंट है वो सब क्लास में पढ़े हुए हो क्या कि आ, एक टेबल पे वायर रख करके उसमें देखा करंट जब पास करवाया तो मैग्नेटिक कंपार्टमेंट हिल गया, तो पता चला कि कहीं ना कहीं करंट कैरिंग वायर जनरेट करता है मैग्नेटिक फील्ड। यही बात को फॉर्मुलेट करता है बायोट सेवर्ट्स लॉ। तो बायोट सेवर्ट्स लॉ क्या कहता है, current carrying wire generates magnetic field. ये है यहाँ पर। सपोज कर लो कि मैंने एक वायर ले लिया ऐसे, ठीक है, इस वायर का एकदम छोटा सा सेक्शन काट लिया, इतना सा, एकदम छोटा सा, एकदम छोटा सा सेक्शन काट लिया, एकदम इतना सा सेक्शन काटा ये, ठीक है, ऐसे, है ना। इसका लेंथ हमने मान लिया कुछ डीएल वेक्टर, है ना, ऐसे करके, और इसमें से हम कुछ करंट पास करवा रहे हैं, है ना, एकदम छोटा सा करंट आई पास करवा रहे हैं। तो हम देखना चाहते थे कि इसके कारण स्पेस में कितना मैग्नेटिक फील्ड जनरेट होता है। तो हमने इस वायर के कारण हम कहीं स्पेस में यहाँ पर इस जगह पर मैग्नेटिक फील्ड निकालना चाहा आर वेक्टर पोजीशन पे, कुछ ना कुछ थीटा एंगल बना दिए। तो देखो पहला स्टेटमेंट ही क्या कहता है, current carrying wire generates magnetic field B vector, यानी कह रहा है ये। तो ये इसके हिसाब से हम एक बात कह सकते हैं कि मैग्नेटिक फील्ड जो है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल, एक बात तो है करंट के, है ना, बी वेक्टर करंट के प्रोपोर्शनल है। बी जो है इस बात पर भी डिपेंड कर रहा है कि करंट कैरिंग वायर होना चाहिए, वायर के मतलब उसका लेंथ होना चाहिए, इसलिए हमने यहाँ पर से ले लिया डीएल वेक्टर। बैठा दिमाग में। और किस पे डिपेंड करेगा सर, जनरेट करता है स्पेस में मैग्नेटिक फील्ड, और स्पेस में आता है वन बाय आर स्क्वायर का फैक्टर, यानी इसको इनवर्स स्क्वायर लॉ कहते हैं, तो वो तो आएगा ही आएगा। यहाँ तक बात दिमाग में बैठा, करंट कैरिंग वायर जनरेट करता है मैग्नेटिक फील्ड, तो करंट होना चाहिए तभी मैग्नेटिक फील्ड जनरेट करेगा, तो वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल आई हो गया। वायर होना चाहिए तभी तो मैग्नेटिक फील्ड जनरेट करेगा, तो वायर मतलब वायर का लेंथ, तो इसलिए डीएल लिख लिए। और बात हो रही है स्पेस की, स्पेस में होता है इनवर्स स्क्वायर लॉ लग जाता है, इसलिए वन बाय आर स्क्वायर लगा दिए। तीन बात बैठ गया दिमाग में। इसमें स्पेशलिटी क्या है, वो है साइन थीटा का प्रोपोर्शनलिटी, प्रोपोर्शनलिटी साइन थीटा का, ये स्पेशल चीज़ है यहाँ पर। ये बात याद रखना है कि मैग्नेटिक फील्ड तार के तरफ नहीं होगा या उल्टे डायरेक्शन में नहीं होगा। ये बात हम बताए थे पहले भी कि मैग्नेटिक फील्ड के तरफ चार्ज फेंकोगे तो कोई फोर्स नहीं आएगा। अभी क्या बोल रहे हैं कि तार के जिधर की तरफ चार्ज मूव कर रहा है या तार की तरफ करंट है उधर की तरफ मैग्नेटिक फील्ड नहीं बनता, ये अदर जगह बनाता है स्पेस में। बात समझ में आया? तो यहाँ पर कितना मैग्नेटिक फील्ड बना रहा है, तो बोला किसने डीएल क्रॉस आर की तरफ, तो डीएल पर हाथ रखा आर के टर्न किया अंदर की तरफ ऐसे है ना, तो डीएल पर हाथ रख के आर की टर्न करेंगे तो मैग्नेटिक फील्ड अंदर की तरफ यहाँ पर मैग्नेटिक फील्ड दिखेगा।
तो जो मैग्नेटिक फील्ड का वैल्यू आ जाएगा वो उसके लिए इसने बताया mu zero by four pi. अगर स्पेस है तो उसके कुछ मीडियम वगैरह भर के रखें, इसलिए मीडियम के लिए म्यू आर का भी यूज कर रहे हैं। I D L ऊपर में है सब, ऊपर में ही साइन थीटा भी है, नीचे में हो गया आर का स्क्वायर। बैठ गया दिमाग में? ये है हमारा बायोट सेवर्ट्स लॉ। एक बार लिख लेना अच्छे से घर पे, पूरा पूरा फॉर्मूला याद हो जाएगा, ठीक है। अब इसी को वेक्टर फॉर्म में कैसे लिखेंगे, तो mu zero by mu R, sorry mu zero mu R by four pi I D L, है ना, वेक्टर क्रॉस में आर वेक्टर बाय आर का क्यूब, ऐसा कर लेते हैं क्योंकि ऊपर नीचे हमने आर बाय आर से मल्टीप्लाई वगैरह किया था इसमें। बैठा तुम अरे नहीं समझा, अरे इसको आर बाय आर से कर लो, नीचे हमारा क्यूब हो जाएगा, ऊपर में I D L cross R हो गया, ठीक है। ये हो गया वेक्टर फॉर्म में बायोट सेवर्ट्स लॉ। बैठे तुम में, ठीक है। एक छोटा सा चीज हम लोगों ने देखा म्यू जीरो, है ना, म्यू जीरो का वैल्यू होता है टू पाई इंटू टेन पे पावर माइनस सेवन, ठीक है। अब म्यू आर को बोलते हैं ये रिलेटिव, ठीक है, परमिटिविटी, ठीक है, इसको बोलते हैं एब्सोल्यूट परमिटिविटी, एब्सोल्यूट परमिटिविटी, ठीक है, ये हम लोग इसको कहते हैं। यहाँ तक समझ में आया? ओके। कुछ ऑब्जर्वेशन है, हमें ये पता होने चाहिए कि एप्सिलॉन जीरो म्यू जीरो का जो रूट होता है वो वन बाय सी के बराबर होता है, ये पता होना चाहिए, ठीक है। पहला एप्सिलॉन जीरो वगैरह सब हमको पता ही है। और मैग्नेटिक, देखो इलेक्ट्रिक फील्ड में एक और खासियत ये था कि इलेक्ट्रिक फील्ड के में अगर मीडियम, मतलब मीडियम अगर कहीं रहेगा तो इलेक्ट्रिक फील्ड घट जाता था, यहाँ पर मीडियम डालने से मैग्नेटिक फील्ड बढ़ जाता है, मैग्नेटिक म्यू आर से मल्टीप्लाई कर देते हैं, है ना। जनरली केस में, ना, जनरल केस में अगर मीडियम हमारा तीन तरह का होता है यहाँ पर, एक होता है पैरामैग्नेटिक, एक होता है डायामैग्नेटिक, एक होता है फेरोमैग्नेटिक। अगर पैरामैग्नेटिक या फेरोमैग्नेटिक है उस केस में बढ़ेगा, लेकिन डायामैग्नेटिक है तो घट जाएगा, याद रखना है यहाँ पर, ठीक है। ये तीन बात है जो याद रखने के लिए है यहाँ पर। और अगला, अच्छा एक चीज़ और हम बता देते हैं इसी में कि अगर मूविंग चार्ज के बारे में बात करेंगे, है ना, moving charge Q generates magnetic field, है ना, ऐसे। तो अब अगर हम कह दें कि जो बी डी वी वेक्टर है वो क्या है हमारे पास, mu zero mu R by four pi, I के जगह पे क्या लिख सकते हैं, आई बराबर D Q by D T, I D L cross R by R का क्यूब है ना था। और D L by D T क्या होता है, वेलोसिटी। तो बेसिकली हो गया बी जो आएगा वो आ जाएगा mu zero mu R by four pi into D Q की जगह पे हम लिखते हैं Q V cross R by R का क्यूब। हम इस तरह का चीज़ को देख सकते हैं यहाँ से बी वेक्टर में।
यानी कि मूविंग चार्ज, देखो आखिर अल्टीमेटली करंट कैरिंग वायर में चल कौन रहा है, तो चार्ज ही तो है। तो अगर करंट कैरिंग वायर जनरेट कर रहा है मैग्नेटिक फील्ड कैरिंग चार्ज, समझ गए बात का, चार्ज जो भाग रहा है वही मैग्नेटिक फील्ड जनरेट कर रहा होगा, है ना। ये यहाँ पर ये बात है। अगला है magnetic field due to current carrying straight wire, ठीक है। अगर हमारे पास एक करंट कैरिंग स्ट्रेट वायर है, है ना, ऐसे, ठीक है, तो उसके कारण कहीं पर बोलेगा मैग्नेटिक फील्ड कितना बनता है यहाँ पर, ठीक है। तो अगर हम ऐसे, ये एंगल एंगल अल्फा है और ये एंगल बीटा अगर है, तो यहाँ पर मैग्नेटिक फील्ड कितना बनता है बताओ, mu zero I by two pi, ये डिस्टेंस मान लेते हैं ए है, two pi A sine alpha plus sine beta के बराबर, याद रहेगा ऐसे, ठीक है, ऐसा mu zero I by two pi A sine alpha plus sine beta के बराबर, बैठ गया दिमाग में, ओके। हाँ, mu zero I by four pi होता है ना शायद, शायद यहाँ पर, हाँ फोर पाई होता है, ठीक है, या फोर पाई होता है, mu zero I by four pi हो जाता है sine alpha plus sine beta, है ना। अगर हम बोले कि इन्फानाइट, है ना, फॉर इनफाइनाइट, है ना, लॉन्ग वायर अगर है तो, तो अल्फा जो है 90 डिग्री को अप्रोच करेगा और बीटा भी 90 डिग्री को अप्रोच करेगा। उस कंडीशन में म्यू का वैल्यू हो जाएगा, बी का value mu zero I by four pi A sine ninety value one plus one, यानी टू हो गया, तो mu zero I by two pi A हो जाएगा। ये फॉर लॉन्ग वायर है ना, लॉन्ग वायर केस में। ओके, अब आगे बढ़ते हैं। Force between two parallel current current के वायर की अगर बात कर रहे हैं, सपोज कर लो कि हमने इसमें आई वन करंट दिया, इसमें हमने आई टू करंट दिया, दोनों के बीच में डिस्टेंस हम रख दिए डी, ठीक है। तो इसमें कितना फोर्स लगता है, तो फोर्स पर यूनिट लेंथ जो होता है वो होता है mu zero I one I two by two pi into D, ये पता होना चाहिए, है ना। समझ गए बात को। अब ये कैसे निकाले होंगे, तो सर ऐसे निकाले होंगे यहाँ पर कि इस करंट कैरिंग वायर के कारण गोल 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 मैग्नेटिक फील्ड बन रहा होगा ऐसे, ठीक है, ऐसे तुमको पता है, ठीक ठीक है। तो यहाँ पर अगर देखा जाए तो मैग्नेटिक फील्ड नीचे की तरफ वो कितना होगा, तो सर इस तार के कारण मैग्नेटिक फील्ड कितना होता है, mu zero I one by two pi into D, ठीक है। और फोर्स कितना होता है, तो फोर्स होता है, हाँ, ये क्या है बताओ तो, magnetic field है ना, magnetic field generated by wire one, one wire ने कितना मैग्नेटिक फील्ड जनरेट किया, इसको बी वन कर देते हैं, ठीक है। और सेकेंड बात क्या लिख देंगे कि force experiences by wire two, तो वायर टू में कितना फोर्स लग रहा है, तो फोर्स क्या लिखोगे, फोर्स एफ टू बराबर आई एल बी, तो इसका करंट लिख लेते हैं आई टू लेंथ एल और B one, magnetic field B one के कारण इसमें ये चीज़ आ रहा है, तो इसलिए आई टू लिख लिए, एल लिख लिया, बी वन के जगह लिख दिया mu zero I one by two pi into D. Solve करोगे तो यही आ जाएगा। देखो साफ साफ दिख रहा होगा mu zero I one I two by two pi D, ये हो गया हमारा force experience by wire two. तो यहाँ पर देखो ध्यान से, इस वायर ने ऐसे करके फोर्स एक्सपीरियंस किया है, फोर्स टू। तो बेसिकली क्या हो जाएगा, ये अगर इस वायर ने इसको ऐसे खींचा तो ये वायर इसको भी एफ वन ऐसे खींचेगा, अट्रैक्ट करेगा। अगर दो डायरेक्शन ना सेम डायरेक्शन में करंट जा रहा है तो अट्रैक्शन, और अपोजिट डायरेक्शन में जाएगा, मतलब समझ गए, अगर करंट ऐसे जाएगा तो अट्रैक्शन, और करंट अगर उल्टा जाएगा तो रिपल्जन हो जाएगा। ये बात भी दिमाग में रखना है। यहाँ पर सेम डायरेक्शन में करंट जाएगा तो अट्रैक्शन कर जाएगा ना। अब आगे बढ़ते हैं, field due to circular current, circular current carrying wire कारण कह रहा है कि मैग्नेटिक फील्ड यहाँ पर कितना होने वाला है ना किसी एक्स डायरेक्शन पर, है ना। इसका रेडियस आर मान लेते हैं, इसमें हम करंट आई बना लेते हैं, इसके कारण किसी एक्स डायरेक्शन का मैग्नेटिक फील्ड कितना होगा, हम प्रूफ तो नहीं करेंगे, सीधा लिख देते हैं formula mu zero I N R का square by two times of R square plus में एक्स का square raise to power three by two. एकदम याद कर लो, है ना, एकदम याद कर लो, ठीक है। Mu zero I N R square two times of R square plus X का square ratio three by two, proof कर लो, ज़्यादा बेटर है, घर पे थोड़ा लिखने के लिए आ जाएगा ये सब बात। और अगर पूछेगा बी एट सेंटर बता दो इसका, तो बी एट सेंटर क्या हो जाएगा, तो एक्स का वैल्यू तब लिख लेंगे जीरो, तो वहाँ पर जीरो पुट कर लेंगे तो आ जाएगा म्यू जीरो आई, है ना, एन आर स्क्वायर से आर का स्क्वायर खत्म हो जाएगा, बाय टू आर बचेगा। और अगर एन का वैल्यू वन है तो बी क्या हो जाएगा at centre mu zero I by two R. कोई दिक्कत नहीं होना चाहिए। अब आगे है field due to circular current ही, थोड़ा और चीज़ों को देख लेते हैं। सर्कुलर करंट था तो इतना था। अगर हम कह दें कि मेरे पास एक सेमी सर्कुलर करंट है, है ना, ऐसे करके, ठीक है, यहाँ पर पूछ लिया तो बी कितना हो जाएगा, उसका जस्ट आधा mu zero by four R हो जाएगा, है ना। जो सर्कल के कारण पूरा सर्कल के कारण बन रहा था म्यू जीरो बाय टू आर, तो उसका आधा कर लेंगे, है ना। अगर पूछ दिया ऐसे, है ना, ऐसे करके फोटो बना देगा, तो बेसिकली तार के सीधे मैग्नेटिक फील्ड नहीं बनता, इसलिए, इसलिए इस दोनों को हम इग्नोर कर लेंगे, है ना। ये बात समझ में आ जाना चाहिए। अगर ऐसे बनाया है किसी ने फोटो, है ना, ऐसे करके करंट दिया है, तो यहाँ पर पूछेगा मैग्नेटिक फील्ड कितना, तो सर ये तो वन फोर्थ बन रहा है, है ना, तो यानी कि पूरा सर्कल का बन रहा है तो म्यू जीरो है बाय टू था, यहाँ बाय फोर हुआ तो यहाँ बाय एट हो जाएगा। इस कंडीशन में क्या हो जाएगा, बी का value mu zero I by eight R हो जाएगा। तो कुछ इस तरह से ही हम डिजाइन तैयार कर सकते हैं। अगर हम कह दें कि हमारे पास एक कुछ इस तरह का सिनेरियो बन गया है ना, कुछ थीटा एंगल बना रहा है यहाँ पर, कह रहा है ऐसे कारण बताओ मैग्नेटिक फील्ड कितना होगा, तो यहाँ पर कितना होगा मैग्नेटिक फील्ड, तो हम कह देंगे सर पूरा का पूरा mu zero by two R था, उसको थीटा से मल्टीप्लाई करके टू पाई से डिवाइड कर लीजिए, है ना, ऐसा कुछ कर लीजिए। बात समझ रहे हो? और क्या ही है इसमें, field due to a circular current तो पर आ गया। हाँ, एम्पियर्स लॉ के ऊपर बात करते हैं। एम्पियर्स लॉ क्या कहता है? एम्पियर्स लॉ कहता है line integral, line integral of B vector and dl vector is equal to mu zero into I enclosed. ये यानी कि line integral of B vector dot of dl vector जो हो जाएगा वो mu zero into I enclosed हो जाएगा। ये है हमारा एम्पियर लॉ। सपोज कर लो कि अगर हमने इस हिस्से में यहाँ पर ऐसे करके अंदर की तरफ आई वन करंट डाला, बाहर की तरफ आई टू, यहाँ पर अंदर की तरफ I three current डाल दिया। तो अब इसके लिए क्या लिखेंगे, B vector dot of D L vector. क्या लिखेंगे इसमें, म्यू जीरो आई अंदर में कितना है, तो sir I one minus I two, क्योंकि बाहर की तरफ आ रहा है, अंदर वाले को हम प्लस ले रहे हैं इसलिए अब प्लस में I three, ऐसा बैठ गया दिमाग में कि नहीं आया, समझ गए? इस तरह से करके हम लिख लेते हैं एम्पियर्स लॉ को। क्या है यहाँ पर, line integral of B into D L, B dot D L है यहाँ पर, म्यू इंटू आई, जैसे गाउस लॉ ही है क्या, है ना, E dot D A equal to Q into Q by epsilon zero, एकदम सेम उसी तरह कुछ कुछ एप्लीकेशन है, हम उसको देख लेते हैं। Magnetic field at a point due to a long straight current wire जो अभी पढ़े थे उसका एप्लीकेशन यहाँ पर भी देख लेते हैं। सपोज कर लेते हैं कि मेरे पास अंदर की तरफ जाता हुआ करंट है, ये करंट कैरिंग वायर है, मैग्नेटिक फील्ड नहीं है। इससे हम हमको जानना है किसी भी आर डिस्टेंस पर कितना मैग्नेटिक फील्ड होने वाला है। तो जहाँ पर हम चेक करना चाहते हैं वहीं पर एक एम्पीरियन लूप बना लेंगे। क्या बना लेंगे, एम्पीरियन लूप बना लेंगे ऐसे करके। बैठा दिमाग में, करंट देखो, करंट जा रहा है, वायर जा रहा है पेज के या तुम्हारे स्क्रीन के अंदर में, और हमको जानना है उस वायर से कहीं यहाँ पर, इस वायर से कहीं यहाँ पर इस जगह पर हमको निकालना है मैग्नेटिक फील्ड। तो क्या करेंगे, वहीं पर एक एम्पीरियन लूप बनाएंगे। इसका नाम क्या है बताओ तो, एम्पीरियन लूप इसको बोलते हैं। बढ़िया दिमाग में। तो जहां पर हम बनाना चाहते हैं वहां पर हम लिखेंगे जो मैग्नेटिक फील्ड बी आ रहा होगा, ठीक है। तो हम इसका इंटीग्रल करेंगे ना, क्या करेंगे, line integral B vector dot of D L vector equal to mu zero into I enclose सिर्फ आई है, इस एम्पीरियल लूप के अंदर में कितना करंट है, सिर्फ आई है। अब बी क्योंकि हम कहेंगे आर हर जगह सेम होने वाला है, इसलिए बी को बाहर निकाल लेंगे, अंदर में बच गया डी एल, लिख देंगे म्यू जीरो इंटू आई, तो बी डी एल को जोड़ोगे तो two pi R equal to mu zero into I हो जाएगा। तो बी कितना हो गया, mu zero I by two pi R. एकदम सिंपल। क्या हम ऑब्जर्व कर सकते हैं कि B inversely proportional to R है? अगर ऐसा दिख रहा है तो अगर हम आर के साथ में मैग्नेटिक फील्ड की बात कर रहे हैं, ठीक है, ये तो वन बाय आर के हिसाब से चलेगा क्या ग्राफ ऐसे बैठे दिमाग में, वन बाय आर के हिसाब से इस तरह से ग्राफ, मतलब इनवर्सली प्रोपोर्शनल, आर जितना नजदीक होगा मतलब बहुत तगड़ा बढ़े, बढ़ेगा। बैठे दिमाग में, ठीक है। अब कह रहा है कि लॉन्ग हॉलो करंट के वायर, करंट कैरिंग वायर के कारण बात हो रही है, हॉलो करंट कैरिंग वायर के कारण। तो सपोज कर लो कि हॉलो करंट कैरिंग वायर होता कैसे, पहले ये देख लो ऐसा है ना, ये लॉन्ग लंबा एकदम लंबा वाला ऐसे, और इसका रेडियस है आर, है ना, ये हॉलो है, कैसा है ये, अंदर से खाली ऐसे, बढ़िया दिमाग में ऐसे, और इसमें से ऐसे करके करंट जा रहा है, इसका सिर्फ सरफेस में ही करंट जा सकता था, इसका सिर्फ सरफेस में करंट जा सकता है, ठीक है। हम थोड़ा इसको इरेज करके दूसरे कलर में दिखाते हैं, समझ में आएगा बात समझना। इसमें से ऐसे करके करंट इसमें से घुस सकता है ऐसे, आगे बात समझे, इसमें इसी में जा सकता है इसमें, ठीक है, जो भी करंट जा रहा है आई जा रहा है, बढ़िया समझ में। तो बेसिकली अब हम इसको ऐसे दिखा रहे हैं, सर्कल तुमको दिख रहा होगा, इधर से देखोगे तो क्या दिखेगा, सर्कल ना, तो हम वो दिखा रहे हैं अगला पिक्चर सर्कल के हिसाब से, ऐसे ये हो गया तार, ठीक है, तो ये इसका रेडियस है कैपिटल आर, ठीक है। तो हम दो तीन जगह लिखना चाहते हैं मैग्नेटिक फील्ड है कितना, दो तीन जगह लिखना चाह रहे हैं मैग्नेटिक फील्ड है कितना। तो चलो ठीक है, केस नंबर वन पे पहले हम लिखना चाहते हैं आउटसाइड, है ना, यहाँ पर ए पॉइंट पर, फिर लिखेंगे सरफेस पर, और फिर लिखेंगे अंदर में सेंटर, कहीं पर भी अंदर में। तो पहला लिखेंगे आउटसाइड, आउटसाइड में बी आउटसाइड के लिए क्या लिखेंगे, बाहर में हो जाता है mu zero I by two pi into R. Behave करेगा एकदम वायर की तरह, याद रखना है, बस सिंपल है। सरफेस, अच्छा कैपिटल आर लिख लिए, हमको यहाँ स्मॉल आर लिखना चाहिए था क्योंकि हम बाहर में स्मॉल आर ही यूज़ कर लेते हैं ना, बाहर में जाएगा यहाँ पर स्मॉल आर, यहाँ से लेकर लेंथ स्मॉल आर, ठीक है। बोलेगा बी एट सरफेस क्या हो जाएगा, तो हो जाएगा mu zero I by two pi into R, और बी इन साइड क्योंकि तार है ये नहीं अंदर में तो जीरो।
अंदर में कहीं पर भी देखा जाएगा तो हॉलो वायर के अंदर में मैग्नेटिक फील्ड जीरो। अच्छा, हॉलो स्फीयर के अंदर में इलेक्ट्रिक फील्ड जीरो होता, ये भी याद रखना है, है ना। चलो अगर ग्राफ देखा जाए तो एकदम सिमिलर टाइप का ग्राफ दिखता है हमको यहाँ पर से आर और बी के बीच में, ठीक है। तो क्या ग्राफ दिखेगा हमको, वो ऐसा कुछ दिखेगा, अंदर में जीरो और सरफेस पर से वन बाय आर के हिसाब से घट जाएगा magnetic field, B inversely proportional to R, एकदम हॉलो स्फीयर के तरह से, लेकिन वह वन बाय आर स्क्वायर के हिसाब से इलेक्ट्रिक फील्ड करता था, ये दिमाग में रखना है। और यहाँ पर सरफेस पर कितना मैग्नेटिक फील्ड दिख रहा है, mu zero I by two pi R, ठीक है। अगर यहीं पर कह दिया सॉलिड है, यहीं पर कह दिया कि हमारा सॉलिड वायर है, इस पर पूरा तार में मैग्नेटिक फील्ड जा रहा है, ठीक है, हर जगह ऐसे, हर जगह मैग्नेटिक फील्ड गया है, सॉरी करंट गया है, बैठा दिमाग में, करंट हर जगह जा रहा है। अब पूछेगा कि कैसा इसका वेरिएशन होना है, कैसे, इसमें हम मान लेते हैं करंट डेंसिटी, जे क्या है, ये हमारा करंट डेंसिटी बोल देते हैं इसको, है ना। तो अगर हम इसको देखें ऐसे करके, इसका रेडियस अगर हम आर दिखा रहे हैं, तो इसे अगर हम बाहर में तो कहेंगे सर कि बी जो आउटसाइड में है, बी आउटसाइड जो बन रहा है वो आ जाएगा mu zero I by two pi R ही बनेगा, इसमें कोई शक नहीं होना चाहिए, ठीक है। सरफेस पर जो बन रहा है वही बनेगा, सरफेस पर तो कलर चेंज करें तो दिखेगा, बी एट सरफेस जो दिखेगा वो हो जाएगा mu zero I by two pi R ही दिखेगा, कुछ नया इसमें भी नहीं दिखेगा। लेकिन बी इन साइड वाले में मामला हो जाएगा गड़बड़, ये हो जाएगा mu zero J R by two, है ना। अंदर में डायरेक्टली प्रोपोर्शनल ग्राफ चलता है, है ना, तो बी डायरेक्टली प्रोपोर्शनल आर चलता है अंदर में, है ना, ये इन साइड होता है। तो जो ग्राफ आ जाता है आर के साथ में, हम प्रूफ वगैरह नहीं करवा रहे हैं, सारा प्रूफ तुम्हारे कॉपी में है, हम बस सिर्फ एक सुनो रिवीजन करवा रहे हैं कि ताकि तुम्हें सब पता हो जाए एग्जाम तक में, है ना, ताकि तुम लोग 110% नंबर लेकर के आओ। आ गया समझ में, ओके, है ना। तुम लोगों को पता है हम कितना मेहनत कर रहे हैं, ठीक है, मेजर टू पाई आर हो गया समझ में। अब है हमारे पास सोलेनॉइड और टोरॉइड। सोलेनॉइड देख लो, सोलेनॉइड के बारे में तीन चार बात है, यही है अपना सोलेनॉइड, ठीक है, प्यारा दुलारा सोलेनॉइड। इसमें हमने वायर लगा दिया, ऐसे करंट कर दिया ऐसे, है ना, और इसमें हमने वोल्टेज भी लगा दिया, इसमें करंट फ्लो कर रहा होगा आई इस, है ना, अंदर में से ऐसे करके करंट जा रहा है ना इधर की तरफ, ये बन जाएगा हमारा नॉर्थ, ये हो जाएगा साउथ, बीचों बीच लगभग लगभग यूनिफॉर्म मैग्नेटिक फील्ड बन जाता है। तो बी कितना होता है अंदर में, म्यू जीरो, क्या क्या लिख दिए, हाँ, मैग्नेटिक फील्ड जो हो जाता है magnetic field due to solenoid है ना, इन साइड में, तो म्यू जीरो एन आई है ना, म्यू जीरो एन आई। यहाँ पर एन क्या है, number of turns per unit length है ना, बात समझ आया, म्यू जीरो एन आई है ना, बैठा दिमाग में, म्यू जीरो एन आई हो जाता है हमारा सोलेनॉइड के कारण मैग्नेटिक फील्ड। समझ में आ गया, ओके ठीक है। अच्छा एक और तुम्हारे, अ, लिए बता दे रहे हैं थोड़ा, है ना, जो कि मेन वालों के लिए भी थोड़ा हो जाएगा, है ना। तो ऐसे करके बोल दिया, है ना, वायर है ऐसे, ठीक है, और कह दिया कि इसके सेंटर पर, सेंटर पर नहीं कहीं पर भी मैग्नेटिक फील्ड बताओ यहाँ पर कितना आने वाला है, ठीक है, ऐसे करके इस जगह पर, ठीक है, ये एंगल बना दिया किसी ने अल्फा, ये एंगल बना दिया बीटा, तो मैग्नेटिक फील्ड जो आ जाता है वो हो जाता है म्यू जीरो एन आई का आधा साइन अल्फा प्लस में साइन बीटा। कॉपी में जाकर एक बार देख लेना, सारा डेरिवेशन वगैरह करवाया हुआ है, ठीक है। सरफेस पर, सॉरी अंदर में कहीं पर भी इतना, अगर बोलेगा B just outside, B outside just, है ना, तो हो जाता है म्यू जीरो एन आई का आधा, ठीक है। और वो समय जब ग्राफ वगैरह आएगा, अगर ग्राफ वगैरह देखा जाए आर के साथ में, तो सरफेस पर म्यू जीरो से आधा और धीरे धीरे करके अंदर में ऐसे बढ़िया दिमाग में ग्राफ तुरंत पिक चला जाता है, ये हमें पता होना चाहिए, ठीक है। अब अगला हमारा टोरॉइड। टोरॉइड क्या है, कह सकते हो ऐसे करके एक सोलेनॉइड ही है, कुछ नहीं है, टोरॉइड एक सोलेनॉइड ही है, ठीक है। हम बस इसके ऊपर वाइंडिंग कर दे रहे हैं ना, क्या कर दे रहे हैं, वाइंडिंग कर दे रहे हैं इस पे, है ना, ऐसे करके, आ रहा बस हमें ऐसे सोलेनॉइड को ही क्लोज बांध दिए है ना, ऐसे क्लोज कर दिए। आई होप तुम लोग को दिख रहा होगा पिक्चर बहुत अच्छे से टोरॉइड का। इसमें से करंट गया, इसमें से करंट निकल गया। इसका रेडियस बोल देते हैं स्मॉल आर, है ना, या फिर आर वन कर देते हैं, बाहर वाले का आर टू, ठीक है, और ये जो रेडियस है हमारा ये हो गया कैपिटल आर, ठीक है। तो यहाँ पर इसका जो बी ऑफ टोरॉइड जो लिखाता है वो होता है बी ऑफ सोलेनॉइड, वो तो था म्यू जीरो एन आई, है ना था। एन क्या था, number of turns per unit length, है ना, यही लिख देंगे। तो मैग्नेटिक फील्ड क्या आ जाएगा यहाँ पर से बता दो, mu zero N by two pi R into I. समझ गए, कोई दिक्कत नहीं है।
हो गया, mind-map खत्म। मिलते हैं इसका सॉल्यूशन के साथ में, है ना। तो ज़्यादा क्वेश्चन है नहीं वैसे, है ना, आई थिंक 45 के आसपास में ही क्वेश्चन है, सारे आसान हैं, वो सब बन जाएंगे, है ना। और इसके बाद अब ज़्यादा कुछ है नहीं, एक मैटर है, एक ई एम आई है और एक ए सी है। ये तीनों ही वीडियो बहुत जल्दी और जल्दी हम कोशिश करेंगे लाने का। पढ़ाई चालू रखो और इस बार 100 नहीं 200% नंबर लेके आना है। मिलते हैं, बाय, ठीक है।